हलो फ्रेंड्स कैप्टें सुनने चैनल पे आपका स्पागत है आज हमने टॉपिक लिया है दिवाली की सपाई के बर में अगर आपके घर पर छोटे बच्चे हैं और कूझ इस तरह से आपके सब दिवारों पे देखिए सब जगापे सब दिवारों पे आपके बच्चों ने यह ऐसे एक पैंटिंग उन्होंने केंवारों आपका डूझग कलर नहीं चाते हो आपके घर पर तो आप मैं जो आपको तरीका बता ही हूँ इस तरीके से आप आपका ये colors के जो marks है, crayons के जो marks है, वो आप निकाल सकते हो, तो इसके जो ये marks से आप easily हटा सकते हो, इसके लिए मैंने क्या क्या लिया है, वो आपको मैं बता देती हूँ, और आपको ये भी बता देती हूँ, कि next video मेरा आने वाला है, कि दिवाली के सब आप किस तरह से करेगा, और first आप क्या करने लिजिए, वो आपको मैं बता हूँगी, okay, तो आप मेरे साथ बने रहिएगा, इसके अंदर मैंने, firstly मैंने एक छोटा सा बाव लिया हुआ है, इसके अंदर मैंने शैंपू या कुछ भी सोफ डाल सकते हैं, मैंने इसमें शैंप इसके में कलोत लिया हुआ है, जो हमें फेकना है, वन आस निदाने कापले कर लिएते हैं, मैंने वरदी सालगेते हैं, मैंने निया है eigen इसके फाहना के Vallahi हूएkum, यह हमें इसके निद इसके फाहना में इसको इस तरह से रोटे करते हैं, अधिये, जरह नारदी क्वारता है, यह बहुत ही बजेट का बजेट में आएगा यह वाश अपको क्योंकि इन कलर करने जाओगे तो आपको 20-30,000 रुपए इसी चले जाएंगे तो यह सिंपली आप इस तरह से आप करोगे तो आपके डाग नहीं रहेंगे और आपके दीवार पहले जैसी हो जाएगी और सब्सक्राइब तो चोटे होते हैं उनको कुछ भी बोलो वो करेंगे जो उनको करना है तो हम इस तरह से दाग मित्टे देखिए अब यह बीड गिला कपड़ा है उसके मदद से हम सिंपली यह ऐसे पोज देगे तो देखिए फ्रेंड्स आपके सामने मैंने यह दाग निका देने तो आप भी ऐसी अपके दिवार पर से दाग निकालिएगा और कुछी प्रब्लम हो तो कमेंट बोक्स में कमेंट किजिएगा मैं आपको हर सवाल का जवाब दे दूए थैंक्यू